राजस्थान के मारवाड़ को राजनीति की धुरी कहा जाता है। यहाँ जिस तरीके का माहौल होता है उसी तरीके के अनुसार राजस्थान की राजनीति घूमती है। राजस्थान के मारवाड़ इलाके के परबतसर विधानसभा क्षेत्र में लोकप्रिय जननेता और पी के सरपंच और सरपंच संघ के अध्यक्ष अमरचंद जाजड़ा के नेतृत्व में आज यानी कि 5 जुलाई 2023 को पीह में गौशाला के लिए आपके परिवार ने सैंतीस बीघा ज़मीन का समर्पण किया है। उसके संपूर्ण कागजात आज गौशाला समिति को संभलाया है। इस ऐतिहासिक जलसे के मुख्य अतिथि के रूप में बीजेपी के पूर्व प्रदेशाध्यक्ष और राजस्थान विधानसभा में उपनेता प्रतिपक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया रहे। डॉक्टर सतीश पूनिया का बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष और उसके बाद यूँ देखा जाए तो ये सबसे बड़ा मारवाड़ का ऐतिहासिक नागरिक अभिनंदन समारोह था, जो अमरचंद जी जाजड़ा के नेतृत्व में बाड़ी घाटी से लेकर पीह तक 15 किलोमीटर तक 1000 से ज़्यादा गाड़ियों का काफिला, सैकड़ों ट्रैक्टर, अपार जनसैलाब के बीच में गाजे बाजे के साथ में डीजे पर नाचते गाते महिला पुरुष और उसके बाद जगह जगह पर जिस तरीके से शादियों में तोरण द्वार बनाए जाते हैं, ऐसे नागरिक अभिनंदन के लिए वेलकम गेट बनाए गए और उन सभी स्वागत द्वारों से होते हुए शाही बग्गी के साथ में सभा स्थल तक लाया गया। वीआईपी डोम के साथ लंबी दूरी पर टेंट बीघाओं में और उसके साथ ही हज़ारों की तादाद में जन सैलाब ने मारवाड़ की इस रैली और अभिनंदन समारोह को ऐतिहासिक बना दिया। इस अवसर पर अमरचंद जाजड़ा और उनकी टीम के द्वारा किया गया मैनेजमेंट की डॉक्टर सतीश पूनिया ने बड़ाई की, आने वाले लोगों ने किया और जिस तरीके का युवा टीम का मैनेजमेंट था उससे ये साबित होता है कि अमरचंद जाजड़ा की लोकप्रियता, उनका वर्क, उनका मैनेजमेंट काबिल तारीफ़ है। इस अवसर पर कार्यक्रम शानदार संपन्न हुआ और संपन्न होने के बाद हमारे बीच में अमरचंद जी जाजड़ा है, तो हम उनसे जानते हैं कि किस तरीके की तैयारी थी। आगामी छः महीने बाद विधानसभा की चुनाव का ऐलान होना है, विधान दिसंबर में विधानसभा चुनाव होने हैं, एक शक्ति प्रदर्शन के रूप में भी देखा जा रहा है। और हमने जनता से बीच में टॉक शो किया, बातचीत की, उसमें कहा कि साहब हमारे परबतसर इलाके में तो इस तरीके की बड़ी रैली, इस तरीके का आयोजन हमने पहली बार देखा है, तो क्या खास था पहली बार होने में, तो ये अमरचंद जी जाजड़ा से जानते हैं। सर, बहुत सारी बधाई ऐतिहासिक आयोजन के लिए।
धन्यवाद हरिराम जी।
आज का आयोजन जिसने कई सारे रिकॉर्ड बना दिए, सबसे ज़्यादा जन सैलाब, डॉक्टर सतीश पूनिया का मारवाड़ में सबसे बड़ा नागरिक अभिनंदन, मारवाड़ी नहीं राजस्थान में सबसे ज़्यादा ज़मीन का दान देने का रिकॉर्ड, एक तरह से प्रधानमंत्री राष्ट्रपति जैसा वीआईपी प्रोटोकॉल का मंच और सबको अनुशासित रूप से कार्यक्रम, इतनी सारी खूबियों के पीछे कितनी मेहनत है, कितना समर्पण है?
इसके लिए सबसे पहले तो मैं मेरी पूरी टीम का धन्यवाद और हार्दिक आभार करता हूँ। इसके बाद में सतीश जी पूनिया को हम हमारा आदर्श और आइकॉन मानते हैं और वो हमेशा यही कहते हैं कि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता, इसके लिए ईमानदारी और मेहनत के दम पे काम करते रहो तो ज़रूर आने वाले दिनों में परिणाम आते हैं। तो इसी का आज ये परिणाम है कि हज़ारों लोग सतीश जी जब नागौर की बॉर्डर से बाटी घाटी से इंटर हो रहे थे तो हज़ारों गाड़ियों के साथ उनका काफिला लगभग बीस किलोमीटर लंबा, लोग रो-, रोडों पे नाच रहे थे डीजे के साथ, ट्रैक्टरों के साथ, और वो विशाल जनसभा जिसमें सतीश जी का मार्गदर्शन हम जैसे नौजवान युवाओं को मिला, इसे आने वाले दिनों के अंदर और भी फायदा हो।
राजस्थान में विधानसभा चुनाव होने हैं, आपको परबतसर विधानसभा क्षेत्र में एक बीजेपी के कैंडिडेट के रूप में, जन नेता के रूप में देखा जा रहा है। पब्लिक से हमने बात की कि वो बड़ा आशीर्वाद दे रही है, महिलाएं मंगल गीत गा रही थी, जन समुदाय ये कह रहा था कि आने वाले समय में हमारे यहाँ से विधायक बने। किस तरीके से जनताओं की अपेक्षाओं पर खरा उतरेंगे पार्टी के आदेश के पालना में?
मैं एक भारतीय जनता पार्टी का एक सिपाही हूँ, कार्यकर्ता हूँ और ग्राम पंचायत पी का सरपंच हूँ। तो सभी ग्रामवासियों, छत्तीस कौम के लोगों का स्नेह मेरे पर रहा। तो मैं ऐतिहासिक एक ऐसी पंचायत से जीता हूँ जहाँ आज दिन तक राजा महाराजाओं का राज था। प्रथम बार एक किसान के बेटे को उन्होंने सरपंच चुना और सरपंच बनने के बाद परबतसर की गांव ढाणी ढाणी के अंदर जो भी लोग मुझे बुलाते हैं, मान सम्मान करते हैं, तो उनके लिए मैं हमेशा तैयार रहता हूं। आगे भी अगर पार्टी किसी भी प्रकार का कोई भी जिम्मेदारी देगी तो उसको लेने के लिए मैं तैयार हूँ।
जिस तरीके से आपने लोग प्रदेशाध्यक्ष जब होते हैं, पावर सेंटर जहाँ पर होते हैं, उनके पीछे लोग भगते हैं, काफिला बनता है, लेकिन आपने डॉक्टर सतीश पूनिया को आदर्श मानकर इतना बड़ा ऐतिहासिक अभिनंदन समारोह किया है। निश्चित रूप से ये उनके प्रति आपका समर्पण तो है ही सही, साथ ही दूसरा पक्ष जो है आज सैंतीस बीघा ज़मीन का समर्पण आपने किया है, जहाँ पर लोग इंच इंच के लिए लड़ रहे हैं, जहाँ पर ज़मीनों को लेकर विवाद चल रहे हैं, उस दौर में एक बड़ी प्रेरणा आपकी है। किस तरीके से इस प्रेरणा को मानते हैं?
गौ माता का आशीर्वाद है। मेरे पिताजी खेती करते हैं, बड़ा भैया जो आर्मी के अंदर है, सामान्य से परिवार से है, मेहनत के दम पे ये सारी चीज़ें हासिल की। तो क्योंकि ये सारी गौ माता की तेजाजी महाराज की कृपा है, तो गौ माता के लिए क्या है, तो आने वाले दिनों में भी इसके खूब सारे रिजल्ट परिणाम देंगे। धार्मिक के अंदर मैं जहाँ भी ज़रूरत रहती है गौ माता के लिए, समाज के लिए, मंदिरों के लिए, जो बच्चे ऐसे अनाथ बच्चे हैं जिन्हों वो पढ़ाई नहीं कर सकते, ऐसे लगभग मैंने इस बार अस्सी से पिचासी बच्चे गोद लिए हैं जिनकी फीस मैं खुद भरूंगा। अभी जैसे उनका सबका काम भी चल रहा है, हमेशा गौ माता के लिए हमेशा मैं आगे रहता हूँ और आगे भी रहूँगा।
तेजाजी मारवाड़ से लेके पूरे हिंदुस्तान में बड़ी आस्था का केंद्र है। आने वाली तेजा दशमी को इससे बड़ा और आप एक कार्यक्रम के रूप में जो हरसौर में तेजा स्थली बनी है उसका प्रवेश द्वार का निर्माण कराने जा रहे हैं। किस तरीके का आस्था का बड़ा केंद्र होगा, उसकी क्या तैयारी होगी?
तेजाजी महाराज ने लाछा गुजरी की गायों की रक्षा करते हुए उन्होंने अपने प्राण न्यौछावर कर दिए थे और उन्हीं के वंशज होके उनके पद चिन्हों पर चल रहे हैं। तो तेजाजी महाराज एक आस्था का प्रतीक है हसौर।
उसके अंदर जो मंदिर तो पहले से बना हुआ है और मैं वहाँ प्रोग्राम में गया तो वहाँ के सारे समिति के लोगों की ये थी कि भाई एक भव्य यहाँ पे अगर आपके हाथों से कुछ भी हो तो मैंने वहाँ शहर स्वीकार किया कि भाई यहाँ का जो प्रवेश द्वार है ये मेरे हाथों से बनेगा और वो प्रवेश द्वार अभी बन के लगभग तैयार हो गया है और आने वाली 25 सितंबर को तेजा दशमी है, तो उस दिन हम सोच रहे हैं कि एक बड़ा ऐतिहासिक आयोजन और करें और सभी लोग, सभी तेजा भक्तों को वहाँ बुलाएं अधिक से अधिक संख्या में।
तो इस तरीके से पूरी तैयारी है। परबतसर के गांव-गांव और ढाणी-ढाणी तक आपकी पहुंच, परबतसर के नीड कम टू मेरिटोरियस बच्चों को स्कॉलरशिप के रूप में प्रोत्साहन देना, यहाँ की खेल प्रतिभाओं को आगे बढ़ाना, जन सरोकारों में शामिल रहना, इन सारी चीज़ों को लेकर जो एक जनसेवक की, एक लोकप्रिय नेता की जो छवि है वो अपने आप में काबिल तारीफ़ है। आने वाले समय में तेजा दसवीं पर एक बड़ा जलसा और उसके बाद जिस तरीके से सरगर्मियाँ राजनीतिक और सामाजिक तौर पर रहेगी तो एक बड़े लीडरशिप के रूप में परबतसर में आपको नई उम्मीद के रूप में देखने को मिलेगा। अमरचंद जी जाजड़ा के द्वारा पीही में आयोजित गौ मातृभूमि पूजन और विशाल जनसभा में डॉक्टर सतीश पूनिया जी की टीम के विशेष सहयोगी और उनके साथ प्रदेश उपाध्यक्ष रहे माधोराम जी चौधरी विशेष रूप से आए। आज इनका खास रूप से जन्मदिन भी है। सर, जन्मदिन की बधाई भी मिली और एक बड़ा आयोजन अमरचंद जी ने किया, तो इसकी शुभकामनाएं।
देखिए, आज मेरे जन्मदिन पे मेरा सौभाग्य है कि ऐसे धार्मिक कार्यक्रम में मेरा यहाँ पे आना हुआ और लोगों का जो इन्होंने सरपंच साहब ने इतना बड़ा प्रोग्राम रखा, डॉक्टर सतीश पूनिया जी जो जनता के चहेते राजस्थान के नेता है, उनका भी यहाँ आना हुआ और आज जन्मदिन के ऊपर उनकी सबकी ओर से मेरे को आशीर्वाद मिला, शुभकामनाएं मिली, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
अमर जी को इस ऐतिहासिक कार्यक्रम के लिए बधाई।
बहुत बहुत बधाई, क्योंकि इतना बड़ा प्रोग्राम और एक वो परिवार जो किसान परिवार है और जो गायों के लिए नागौर वैसे ही फेमस है, उसके लिए एक भूमि का दान देना महादान होता है और भूमि के साथ साथ इन्होंने गाँव गायों का जो सेवा का पूरे क्षेत्र में बीड़ा उठा रखा है, उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। आज का आयोजन जो हुआ है वो अभूतपूर्व था। निश्चित तौर पे ऐसे राजस्थान में मैं भी घूमा हूँ, पर आज के जो प्रोग्राम है वो देखने लायक और इतनी बड़ी संख्या में लोग जोश और जुनून के साथ थे, तो निश्चित तौर पे इनके प्रति एक लोगों का लगाव और स्नेह है।
अमरचंद जी जाजड़ा के गौ मातृभूमि पूजन समारोह के इस बहुत ही शानदार मैनेजमेंट और ऐतिहासिक आयोजन की सफलता में एक बड़ा नाम रामा किशन जी खींचड़ है, जो डीडवाना के लोकप्रिय नेता हैं और बीजेपी के जिले के महामंत्री हैं। कई सारे किसान मोर्चे में बहुत सारी जिम्मेदारी संभाली। एक भाई के नाते, पार्टी के साथी के नाते जिस तरीके से एक ऐतिहासिक आयोजन आपने करवाया, कितना बड़ा समर्पण, कितनी बड़ी बधाई।
अमरचंद जी जाजड़ा और इनकी टीम को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैसा कि अभी प्रदेश उपाध्यक्ष जी रहे आदरणीय माधोराम जी कह रहे थे, राजस्थान में ऐसे आयोजन बिरले ही होते हैं जब 20 किलोमीटर तक पैर रखने के लिए जगह नहीं मिले, इतनी गाड़ियां, मैं समझता हूं कि दो ढाई हज़ार से ज़्यादा वाहन इस रैली में रहे। राजस्थान में मैं समझता हूं कि किसी भी नेता की इतनी बड़ी रैली मैंने पहली बार देखी है जिसमें इतने ज़्यादा वाहन चले हो। निश्चित तौर पे ये टीम की ताकत है और इस टीम के पीछे मैं समझता हूँ बहुत लोगों का मेहनत और समर्पण लगा है, जिसके कारण से इतना बड़ा और कार्यक्रम ऐतिहासिक हो पाया। निश्चित तौर पे एक बड़ी टीम की बड़ी ताकत थी।
बिल्कुल, तो निश्चित रूप से ये एक अद्भुत आयोजन था और इस अद्भुत आयोजन के अब कई सारे राजनीतिक मायने निकलेंगे जो आने वाले समय में आप सबको देखने को मिलेंगे।